हेलो स्टूडेंट, ए के गुरुकुल में आप सबका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम समुच्चय के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको सेट्स के बारे में बताया था। आज हम Types of Sets पढ़ेंगे। Types of Sets में सबसे पहले हम देखते हैं नल सेट और एम्प्टी सेट। ये हिंदी में इसे कहते हैं रिक्त समुच्चय। नाम से स्पष्ट है एम्प्टी सेट या रिक्त। देखिए, रिक्त का अर्थ होता है खाली, यानी कि ऐसा सेट जो कि बिल्कुल खाली हो, जिसमें एक भी एलिमेंट ना हो, ऐसे सेट्स को हम कहते हैं एम्प्टी सेट या रिक्त समुच्चय। इसे डिनोट करने के लिए हम फाई लेटर लेते हैं या फिर निचले ब्रैकेट को बिना किसी एलिमेंट के लिखा जाता है। ये लिखने का तरीका है, इस तरीके से हम इसे प्रदर्शित करते हैं। तो ऐसा सेट जिसमें कि कोई भी एलिमेंट नहीं होता है उसे हम क्या कहते हैं, रिक्त समुच्चय। या तो फाई से प्रदर्शित करेंगे या फिर ऐसे दो कर्सी करली ब्रैकेट के द्वारा इसको हम निरूपित करते हैं। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि ये देखिए नियम विधि से लिखा हुआ है x such that x square equals to nine, x एक सम संख्या है। अब आप इसे देखिए, कंडीशन दिया x square equals to nine और साथ ही साथ कह रहा है एक्स एक सम संख्या है। एक्स एक सम संख्या यानी कि सम, ऐसी कौन सी सम संख्या है जिसका स्क्वायर नाइन के बराबर होगा? है कोई ऐसी संख्या? नहीं होगी ना। एक्स स्क्वायर यदि हम इसको खोलते हैं तो माइनस थ्री का स्क्वायर जो है वो नाइन के बराबर होगा या फिर थ्री का स्क्वायर नाइन के बराबर होगा। ठीक है, यही दो ऐसी संख्याएँ हैं जिनका स्क्वायर नाइन के बराबर होगा, लेकिन ना तो थ्री और ना ही माइनस थ्री, ये दोनों ही संख्याएँ जो हैं सम संख्या नहीं है। दोनों में से कोई भी संख्या सम संख्या नहीं है। इसका मतलब इसके अंतर्गत कोई भी एलिमेंट आएगा नहीं आएगा, यानी कि ये जो दोनों कंडीशन दिया हुआ है इस कंडीशन के आधार पे इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। तो इसलिए ये हमारा समुच्चय जो है एग्जाम्पल वन में जो दिया है वो कैसा समुच्चय होगा, रिक्त समुच्चय होगा। ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल देखिए। सेकंड एग्जाम्पल में कह रहा है एक्स सच that x दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदु है। अब देखिए दो समांतर रेखाओं का उभयनिष्ठ बिंदुओं का संग्रह है ये। ठीक है, तब इस सेट में देखिए दो समांतर रेखाओं का क्या मतलब होता है। दो समांतर रेखाएँ, ये एक समांतर रेख, ये एक रेखा होगी, इसके समांतर ये दूसरी समांतर रेखा होगी। तो दो समांतर रेखाओं का जो कॉमन बिंदु होता है वो कौन सा होगा, उनका समुच्चय होगा। चूँकि दो समांतर रेखाएँ हैं तो वो आपस में कहीं मिलेंगे ही नहीं। दो समांतर रेखाओं के बीच में देखिए नाम से स्पष्ट है ना, सम अंतर, यानी कि समान अंतर हो, उनके दोनों रेखाओं के बीच की जो दूरियाँ हैं वो समान अंतर पे हों, तो ऐसी रेखाओं को हम कहते हैं समांतर रेखा। और जब दूरियाँ समान अंतर पे होंगी तो ये दोनों रेखाएँ आगे कहीं भी जाकर के, यानी अनंत दूरी तक ये आगे भी इनको हम खींचते हैं तो ये आगे कहीं भी किसी भी पॉइंट पे मिलेंगी ही नहीं। और जब मिलेंगी ही नहीं तो कोई उभयनिष्ठ बिंदु भी नहीं होगा। तो जब कोई उभयनिष्ठ बिंदु नहीं होगा, इसका मतलब ये भी जो सेट हमारा मिलेगा ये कैसा होगा, ये भी एक नल सेट होगा। तो नल सेट का मतलब क्या है कि नल सेट एक ऐसा सेट है जिसमें कि कोई भी एलिमेंट नहीं होता है। देखिए नल सेट जो है एक यूनिक सेट्स होता है। जितने भी नल सेट होंगे वो सभी एक अपने आप में यूनिक होंगे, ठीक है। तो ये है नल सेट। नेक्स्ट है एकल समुच्चय। एकल समुच्चय या सिंगलटन सेट। देखिए नाम से ये भी स्पष्ट है, जैसा कि नाम ही है इसका एकल। एकल का मतलब एक ही अंक हो इसमें, एक ही अवयव हो, ठीक है। तो एक ऐसा सेट जिसमें कि केवल एक एलिमेंट होता है, ऐसे सेट्स को हम एकल सेट कहते हैं या सिंगलटन सेट कहते हैं, ठीक है। जैसे कि देखिए ये पहला एग्जाम्पल, ये करली ब्रैकेट के अंदर एक एलिमेंट ये फाई लगा, फाई है। अब ये ब्रैकेट के अंदर नहीं होता, सिर्फ फाई होता तो ये क्या हो जाता, नल सेट हो जाता, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। लेकिन फाई एलिमेंट जो है ब्रैकेट के अंदर दिया हुआ, इसका मतलब कि ये एक सेट है और इसमें एक ही एक एलिमेंट है, वो कौन सा है, फाई। तो ये सिंगल सेट हो गया। इसी तरीके से करली ब्रैकेट के अंदर यदि जीरो एक एलिमेंट दिया हो तो ये भी एक सिंगल सेट होगा, एकल समुच्चय होगा, क्योंकि इसमें एक ही एलिमेंट जीरो मौजूद है, ठीक है। ऐसे ही ये देखिए ये वाला भी जो सेट आप देख रहे हैं कि एक मझला ब्रैकेट यहाँ लगा हुआ है, उसके अंदर भी एक ब्रैकेट बना हुआ है। तो चूंकि ये ब्रैकेट एक सेट को डिनोट कर रहा है, इसका मतलब इस सेट के अंदर भी एक सेट है, तो ये भी क्या है, ये भी एक एकल सेट है, इसमें केवल एक सेट मौजूद है, एक एलिमेंट मौजूद है, इसलिए ये भी कैसा होगा, एकल समुच्चय होगा, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल्स अक्सर कंफ्यूजन वाले एग्जाम्पल होते हैं, इसलिए मैं ये दे रही हूँ आपको, और इसे समझिएगा, समझ करके याद करिएगा। फोर्थ एग्जाम्पल देखिए, x such that x minus five equals to zero दिया हुआ और x belongs to N। इसमें भी यदि हम इसको सॉल्व करते हैं x minus five equals to zero, तो x की वैल्यू क्या आएगी, प्लस फाइव आएगी ना, ये इधर जाएगा तो क्या होगा, प्लस फाइव, केवल एक ही इसका आंसर होगा, यानी इसमें इसको हम सॉल्व करेंगे और x जो है वो नेचुरल नंबर है, तो केवल एक नेचुरल नंबर फाइव ही ऐसा होगा जो इस सेट में होगा। तो एक ही नंबर इस सेट के अंदर होने के कारण ये भी सेट जो है वो कैसा सेट होगा, ये भी एक एकल सेट होगा या एकल समुच्चय होगा।
नेक्स्ट है परिमित समुच्चय या फाइनाइट सेट। देखिए फाइनाइट, फाइनाइट यानी कि जिसका अंत हो या जिसमें हम जो एलिमेंट है, एक ऐसा सेट जिसमें कि एलिमेंट की संख्या फिक्स हो, फाइनाइट हो, निश्चित हो, जिसको कि हम काउंट कर सकें, तो ऐसे सेट्स को हम कहते हैं परिमित सेट या परिमित समुच्चय। यानी कि एक ऐसा समुच्चय जिसके कि एलिमेंट की संख्या को हम गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो, तो ऐसे सेट्स को हम फाइनाइट सेट कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, सप्ताह के दिनों का समुच्चय। सप्ताह में कितने दिन होते हैं? सात दिन होते हैं ना, तो सप्ताह के सातों दिनों को हम काउंट कर सकते हैं और ये भी बता सकते हैं कि सप्ताह में सात दिन होते हैं और सातों दिन को काउंट कर सकते हैं। तो ये जो समुच्चय होगा ये कैसा होगा? फाइनाइट सेट होगा या परिमित समुच्चय होगा। इसी तरीके से सेकंड एग्जाम्पल देखिए, ये रोस्टर फॉर्म में लिखा है one two three four five six. आप देख रहे होंगे ये क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं और वन से लेके सिक्स तक के नेचुरल नंबर हैं, यानी कि प्रथम छह प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है ये। तो ये प्रथम छह प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है, इसको भी हम काउंट कर सकते हैं और अच्छे तरीके से डिफाइन भी कर सकते हैं। तो ये कौन सा सेट होगा? ये होगा फाइनाइट सेट, जो कि नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट किए जा किए जा सकते हैं, तो इसलिए ये फाइनाइट सेट होगा। नेक्स्ट है अपरिमित समुच्चय या इनफाइनाइट सेट। इससे पहले अभी फाइनाइट सेट बताया मैंने आपको, तो उसका अगला जो समुच्चय है वो है इनफाइनाइट सेट। ठीक है, यानी कि ठीक उसका अपोजिट है, इसका जो डेफिनेशन है ठीक उसका अपोजिट है, इसीलिए मैं इसके साथ बता रही हूँ कि एक ऐसा सेट जिसमें कि अवयवों की संख्या को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, यानी कि अवयवों की संख्या निश्चित ही नहीं होती है, अनंत नंबर होंगे उसमें, इनफाइनाइट नंबर होंगे जिनको कि हम काउंट ही नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे जितने भी सेट्स होंगे उन सभी सेट्स को हम इनफाइनाइट सेट कहते हैं। ठीक है, यानी ऐसा समुच्चय जिसके अवयवों की गणना नहीं की जा सकती उसे अपरिमित समुच्चय कहते हैं। और इसमें अवयवों की संख्या जो होती है वो अनिश्चित होती है। जैसे कि अभी मैंने आपको फाइनाइट सेट में प्रथम छह प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय बताया था कि उन छह संख्याओं को तो हम काउंट कर सकते हैं, लेकिन यदि उन संख्याओं के आगे ऐसे पॉइंट लगा हो, डॉट डॉट लगा हो, यानी कि इनफाइनाइट नंबर का कोई कलेक्शन है, ये भी प्राकृतिक संख्याओं का ही समुच्चय है, लेकिन ये इनफाइनाइट नंबर है, इनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं कि इसकी लिमिट कहाँ तक है, तो ये सेट जो है वो इनफाइनाइट हो जाएगा। जबकि पहले वाला जो अभी बताया मैंने आपको उसमें क्या था कि वो फाइनाइट था, क्योंकि उसमें हम छह नंबर तक काउंट कर पा रहे थे। ऐसे ही एक सरल रेखा पर स्थित सभी बिंदुओं का समुच्चय, सरल रेखा ये है ना, सरल रेखा, अब इस पे कितने पॉइंट होंगे, इन पॉइंट्स को आप काउंट कर सकते हैं। ये सरल रेखा क्या होती है, रेखा क्या होती है, अलग अलग बिंदुओं को मिलाने से जो आकृति प्राप्त होती है उसको हम क्या कहते हैं, रेखा कहते हैं। तो इसमें जितने भी पॉइंट हैं क्या आप उनको काउंट कर सकते हैं? नहीं कर, नहीं कर सकते ना। तो इनफाइनाइट पॉइंट को मिला करके एक रेखा बनती है।
तो ये रेखा का एक टुकड़ा है, एक रेखा खंड है। तो एक रेखा जो होगी उसमें कितने पॉइंट होंगे? बहुत सारे अनंत पॉइंट होंगे जिनको कि आप काउंट नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए एक सरल रेखा पर स्थित सभी बिंदुओं का जो समुच्चय है वो भी एक इनफाइनाइट सेट होगा। तो।